So hi guys, this is great, welcome back to the channel. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस मशीन के अंदर में जितने भी गियर्स हैं उसको लगाने बताऊंगा और घड़ी का यह मशीन है या दोनों दोनों अलग अलग टाइप के हैं, तो इन दोनों को मैं रिपेयर करने बताऊंगा। पिछली वीडियो में मैं आप लोगों को इसको बदल करके दिखाया था पूरा घड़ी से, तो आप लोग उसको जाकर के देख लेना। तो सबसे पहले मैं इस वाले घड़ी को बताता हूँ। ये वाली घड़ी में अलार्म वगैरह सारा चीज़ इसमें सेट था। सबसे पहले इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने का बस यहाँ पे एक टेप चिपका हुआ रहेगा, उसको खोल लेना है पहले। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये इस साइड में एक हुक लगा हुआ है और इस साइड में एक हुक लगा हुआ है। तो इन दोनों को हमें आराम से देख करके ऐसे खोल लेना बाहर से। और ये देखिए इस साइड से भी हमारा आराम से खुल जाएगा। आपको ज़्यादा तेज़ से नहीं खोलना है, नहीं तो फिर यह टूट भी सकता है। तो इसको आराम से ऐसे खोल लेना है और ये बाहर ऐसे निकल जाएगा हमारा। ये बाहर निकल लिया हमारा। उसके बाद देखिए इसमें गियर्स कितने सारे हैं, सारे गियर्स के अलग अलग काम है। तो सारे गियर्स को मैं यहाँ से खोल देता हूँ, पहले देखना। एक ये पहले मैंने इसको रिमूव किया, फिर ये मैग्नेट। उस वाले घड़ी में देखो ये जो मैग्नेट का ये जो प्लास्टिक वाला है ना, यही फट के ये जो है बाहर निकल गया था। ये मैग्नेट है यहाँ से बाहर निकल गया था। तो इसको मैं फेविक्विक से लगा करके चिपका करके कुछ दिन चलाया था। तो यहाँ पर देखिए और भी गियर्स को निकाल लेता हूँ मैं। ये निकल गया पूरा। और उसके बाद आपको इसके सर्किट को चेक कैसे करना है कि आ, यह सही है कि ख़राब है, तो मैं पहले बाहर निकाल लेता हूँ, उसके बाद दिखाऊंगा आप लोगों को और बताऊंगा कि कैसे इसके सर्किट को चेक करना है। कभी-कभी क्या होता है ना कि बैटरी का पावर सप्लाई यहाँ से तो आ रहा होता है, लेकिन अंदर में जो है जंग लग जाता है, जिस कारण से यह चलने नहीं लगती है यह वाली गाड़ी। तो उसको थोड़ा सा रगड़ देना होता है, उसके बाद से फिर से चालू हो जाता है। तो ये इसका मशीन पूरा यहाँ से बाहर निकल गया। और यहाँ पर देखिए इसको कैसे चेक करना है अब मैं बताता हूँ। यहाँ पर देखिए ये जो वाइंडिंग्स है ना, इसमें मेन इसका वाइंडिंग्स होता है, तो इसका वाइंडिंग को पहले चेक करना है हमें। तो इसका जो दो वाइंडिंग क्या हुआ रहता है, दो वायर आया हुआ रहता है, तो दोनों वायर जो है इसमें यहाँ पे सोल्डर किया हुआ रहता है। आप देख सकते हो यहाँ पे एक वायर यहाँ पे सोल्डर किया हुआ है और दूसरा वायर यहाँ पे। तो इसको हमें मल्टीमीटर्स के माध्यम से कंटिन्यूटी चेक करना है। तो कंटिन्यूटी में पहले हमें सेट कर लेना है मल्टीमीटर को। और देखिए, और अब हमें चेक करना है, तो कुछ इस तरह से चेक कर लेना है, या सही है कि ख़राब है पता चल जाएगा। देखिए कुछ वैल्यू आ रहा है, मतलब कि गाइज यह सही है, ठीक है। दोनों को रिवर्स करोगे तो सेम वैल्यू आएगा, ऐसा कुछ नहीं है।
देखो ये आ गया। और यहाँ पर देखिए कुछ इस प्रकार से ये वाइंडिंग सही है हमारा, और इसका जो है वाइंडिंग सही है और उसके बाद यहाँ पे वायर्स कनेक्टेड हैं। तो अब क्या है, यहाँ पे हमारा सारा कुछ सही है। उसके बाद यहाँ पे देखिए कभी-कभी क्या होता है ना कि यहाँ पे बैटरी का पावर सप्लाई चिपका हुआ नहीं रहता है, तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा रगड़ लेना है, जहाँ पे बैटरी का कॉन्टैक्ट होता है उसको रगड़ लेना है और रगड़ करके साफ कर लेना है। उसके बाद हमें यहाँ भी देखना है जो बैटरी का पावर सप्लाई और होता है इसमें भी जंग लग जाता है, जिस कारण से नहीं चलने लगती है घड़ी। तो इसको भी हमें यहाँ से थोड़ा साफ कर लेना है। उसके बाद से हमें सारे गियर्स को इसमें सेट कर देना है। गियर्स को अब सेट करने में बताता हूँ। तो ये रहा इसका कवर और कुछ इस प्रकार से यहाँ से दिख रहा है। और सबसे पहले हमें गियर्स को कुछ इस प्रकार से लगाना है। ये रहा हमारा ओवर वाला, तो ओवर वाला कुछ इस प्रकार से दिखता है, आप देख सकते हो। और इसको हमें यहाँ पर लगाना है पहले। इसको लगा लेने के बाद सेकेंड में हमें ये देख सकते हो आप, यहाँ पे इसका गियर ये कुछ इस प्रकार से है, अंदर साइड में यह काम करता है, यह वाला गियर है इसमें भी ये, तो यह हमारा बैठ जाएगा इस वाले में। उसके बाद ये देखो यहाँ पे गैप एक थोड़ा सा बनाया हुआ है, उस वाले गैप में यह लग जाएगा। और उसके बाद ये है हमारा मिनट वाला, तो ये मिनट वाला तो आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से है, तो इसको हमें यहाँ पे लगा लेना है। और बस यहाँ पे तीन ही गियर्स लगेंगे। तीनों गियर लगा लेने के बाद देखिए आपका ये घुमाने पे सारा घूम रहा है। तो तीनों गियर लगा लेने के बाद हमें इसके मशीन को लगाना है इसके अंदर में। तो मशीन यहाँ पे ऐसे लग जाएगा। गाइज मैं आप लोगों को रिपेयर करने बता रहा हूँ ना कि मैं इसको ठीक कर रहा हूँ, ठीक है। आप इसी तरह से आप अपने घड़ी को ठीक कर सकते हो और लगा सकते हो, बना सकते हो, इसीलिए मैं बता रहा हूँ। तो ये हो गया हमारा, लग गया सारे गियर्स यहाँ के। उसके बाद अब हमें किस तरह के, यहाँ पे तो बहुत सारे गियर्स हैं, अब किस तरह से लगाने हैं वो मैं बताता हूँ। इस वाली घड़ी का ये खुल गया था पॉजिटिव टर्मिनल वाला क्लिप, तो इसको मैं लगा देता हूँ और फिर से सेट कर देता हूँ। तो ये लग जाने के बाद अब देखिए यहाँ पे कुछ इस प्रकार से हमें गियर्स को लगाने हैं। सबसे पहले आपको सेकेंड वाला लगाना है। सेकेंड वाली सुई के लिए गियर कुछ इस प्रकार से होता है और इसको सबसे पहले आपको यहाँ पे ऐसे लगा देना है। इसे लगाने के बाद दूसरे नंबर पे हमें ये वाला लगाना है। देख सकते हो आप यहाँ पे दूसरे नंबर वाला कुछ इस प्रकार से दिखता है, जो कि अंदर ये जो है ये गियर है, अंदर साइड में यहाँ पे ये देखो ये थोड़ा यहाँ पे छेद है, तो ये अंदर में जा कर के बैठ जाएगा और कुछ इस प्रकार से सेकेंड वाले से ऐसे घूमने लगेगा, ठीक है। दूसरे नंबर पे ये हो गया। उसके बाद मैं आप लोगों को चेक करके दिखा देता हूँ कि मैग्नेट यहाँ पे घूमता कैसे है। ये जो मैग्नेट है ये यहाँ पे ऐसे लगा दिया मैंने, और अभी देखना बैटरी को लगाऊंगा तो देखना, ये देखो घूमने लगा एकदम पूरा। अगर यह घूम रहा है, काम कर रहा है, इसका मतलब आपका काम करेगा घड़ी। लेकिन यहाँ पर देखिए ये थोड़ा लैग करने लगता है, जिस कारण से मैंने इसको पूरा मशीन को ही चेंज कर डाला, ठीक है। देख सकते हो आप यहाँ पे एकदम मोटर के तरह से यह घूमने लगा है, यह स्वीप वाला है। तो चलिए अब इसमें और भी गियर्स को लगा लेते हैं। तो गियर्स यहाँ पे उसके बाद क्या करना है, हमें ये वाला गियर लेना है। देख सकते हो यहाँ पे अंदर साइड में कुछ इस प्रकार से दिखता है, और ऊपर साइड में इसमें कोई गियर नहीं है, केवल अंदर साइड में एक गियर है। तो इसको लगाना है अंदर साइड में करके यहाँ पे लगाना है, जो कि हमारे सेकंड वाले को चलाएगा, घुमाएगा, ठीक है। ये लगा लेने के बाद हमें एक और बचता है हमारे पास, वो कि ये वाला गियर। तो इसका अंदर साइड वाला जो गियर दिख रहा है, इसको हमें अंदर साइड में करके लगाना है, ऐसे कुछ। ये देखिए, ऐसे मैंने ऐसे मैंने लगा दिया। और अब देखिए यहाँ पे ये वाला हमारा मैग्नेट घूमेगा तो यह भी घूमेगा, यह भी घूमेगा, उसके बाद यह भी, यह भी, और सारे घूमने लगेंगे। अब देखना अभी यहाँ पे सही से काम नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये जो ढांचा सारा बनाया हुआ है, जितने ढांचे में आपका जब तक ये सारे गियर्स का जो ऊपर वाला कॉर्नर्स है वो जब तक बैठेगा नहीं ना, तब तक सारा घूमेगा नहीं यहाँ पे। फिर भी मैं लगा करके दिखा देता हूँ, देखो ये अटक गया, फंस गया, ठीक है। तो अब मैं इसको लगा करके देता हूँ, पूरा लगा देता हूँ, और लगाना भी बहुत ही ईजी है। देखिए ये जो है इसको भी आप खोल सकते हो, लेकिन देखिए यहाँ पे ऐसे अब लगाना है आराम से, एकदम बैठ गया, लग गया। अब पूरा आपका घड़ी बनके रेडी हो चुकी है ये वाली। अब देखना एकदम पूरा सर करके घूमने लगेगा। तो ये कुछ इस प्रकार से यह वाला फिनिश हो गया। और गाइज अब चलिए नेक्स्ट वाले को देख लेते हैं कि नेक्स्ट वाले गियर्स को कैसे लगाना है। यह तो और भी इजी है। तो इसके भी डायल को मैं खोल लेता हूँ, मशीन को उसी तरह से खोलना है जिस तरह से पहले वाले को खोला था। अगर आपने यह सीख गया तो यह तो ईजिली बहुत ही ईजी है, यह आराम से सीख जाओगे। देखो सबसे पहले इसको मैंने निकाला, इसको मैंने निकाला, ये निकाला। आप चाहे तो और नहीं तो एक आइडिया मैं देता हूँ, जब आप कोई भी घड़ी के डायल को खोलोगे ना तो आप वीडियो रिकॉर्ड कर लेना, वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि कौन सा गियर आपको कहाँ कहाँ पे लगाने हैं। तो मैं अब इसको निकाल लेता हूँ यहाँ से बाहर। देखो, और चेक उसी तरह से हम देख सकते हो यहाँ पे एक सोल्डरिंग आयरन ये टूटा हुआ है इसका, नहीं मैं इसको प्रैक्टिकल में यूज़ कर रहा था इसीलिए यह टूटा हुआ है। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, जिस तरह से कंटिन्यूटी चेक हम लोगों ने उसको किया उसी तरह से इसको यहाँ पे चेक कर लेना है। मैं इसको एक्सपेरिमेंट कर रहा था इस पर, इसी वजह से यह इसका जो वायरिंग्स वगैरह वो सारे ख़राब है, ठीक है। तो इसी तरह से कंटिन्यूटी चेक कर लेना है आपको। उसके बाद चलिए इसके भी गियर्स को लगाने में बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए ये ओवर वाला लगा हुआ है हमारा, तो ये ओवर वाला लग गया। उसके बाद ये कुछ इस प्रकार से लग जाएगा। उसके बाद ये हमारा लग जाएगा मिनट वाला, ये लग गया। उसके बाद हमें ये वाला मशीन लगा देना है। और अगर यहाँ पे आपको यह भी ध्यान देना है कि बैटरी वाला जो टर्मिनल है उसको साफ़ कर लेना अगर आप में गंदा है तो, नहीं तो उस वजह से भी घड़ी जो है चलने नहीं लगती है, ठीक है। तो अब इसको भी मैं सेट कर देता हूँ और यह सेट हो गया। और अब देखिए यहाँ पे लगाना हमें कुछ इस प्रकार से है। आ, सबसे पहले हमें लगाना है ये वाला, ये लग गया। मैग्नेट को लगा देना है, ठीक है। मैग्नेट को लगाने के बाद ये देखिए, ये जो गियर वाला है ना इस साइड में कुछ इस प्रकार से दिख रहा है, तो इस गियर वाले को ऊपर साइड में रखना है गियर को। और उसके बाद ये जो सेकंड वाला है सबसे लंबा पूंछ वाला, उसको लगा देना है बाद में, इसमें तीसरे नंबर पे लगेगा, ठीक है। तो ये कुछ इस प्रकार से रेडी हो चुका है और आपकी घड़ी चलने के लिए तैयार है। अब इसमें बैटरी लगा करके आप देख सकते हो। इसमें बैटरी में लगाऊंगा तो काम नहीं करेगा क्योंकि इसका सर्किट ही ख़राब कर रखा है मैंने। और ये है इसका बैक वाला पैनल, तो बैक वाले पैनल को आराम से ऐसे लगा देना है।